जैसे डब्ल्यू डब्ल्यू में अंडरटेकर का रेसलमेनिया वाला स्ट्रीक टूटा था ना, वैसे ही बहुत सिमिलर सी वाइब आ रही है यहाँ पर। भाई लेवरकुजन का इक्यावन गेम बाद वो अनबीटन स्ट्रीक टूट गया, और वो भी कहाँ टूटा? यूरोपा लीग के फाइनल में। भाई मतलब देखो, bayer leverkusen को ये तो तुम भी मानते हो, हम भी मानते हैं, हमने किसी ने भी शायद से बहुत कम लोगों ने जिसने 50 के 50 गेम लेवरकुजन को देखा होगा। हालांकि जितने भी 10-12 गेम हमने देखे हैं, कभी भी लेवरकुजन को एक्चुअली में आपने यहाँ पर ऐसे पिसता हुआ नहीं देखा होगा, ऐसे ह्यूमिलिएटेड होता हुआ नहीं देखा होगा। क्या यहाँ पर ह्यूमिलिएशन एक सही वर्ड है? देखो, और कल के हम यूरोपा लीग की फाइनल की बात करें जहां पर एटलांटा वर्सेस लेवरकुजन था और दोनों ही अपने काफी अच्छी फॉर्म में आ रहे थे। वहीं एटलांटा की बात करें तो उन्होंने यहाँ पर अमोरिम की स्पोर्टिंग को हराया था, यर्गन क्लॉप के लिवरपूल को बाहर करके आए थे और यहाँ पर वो मार्से को बाहर करके आए थे। वहीं अगर बात करें यहाँ पर xabi alonso की इस लेवरकुजन की, तो जितना बोलो उतना कम है। लेवरकुजन की बुंदेसलीगा की परफॉर्मेंस की बात करें या फिर यूरोपा लीग की परफॉर्मेंस की बात करें, दोनों चीज में एक कॉमन थी कि साले हारते ही नहीं है। ऐसे में यहाँ पर xabi alonso की इस लेवरकुजन की टीम से उतना ही डर लग रहा था जितना कहीं ना कहीं रियल मैड्रिड की टीम से डर लगता है, क्योंकि कहीं ना कहीं सब लोग ये मान ही रहते हैं कि Leverkusen at the end of the day come back तो कर ही देगी। ये उनमें एक मेंटालिटी है। रियल मैड्रिड लाइट वर्जन है, कहीं ना कहीं रियल मैड्रिड का ही वर्जन हमको यूरोपा लीग में देखने को मिल रहा है। कंपैरिजन नहीं कर रहा, बस एक रेफरेंस पॉइंट दे रहा हूं। लेकिन मैच स्टार्ट होता है और मैच बहुत पेसी स्टार्ट होता है। आपको फर्स्ट हाफ पता भी नहीं चलेगा कि फर्स्ट हाफ यहां पर कैसे पूरी तरीके से चला गया और आप बस सोच रहे थे अबे अभी तो गेम स्टार्ट ही हुआ था, और उसमें यहां पर एटलांटा ने दो गोल भी मार दिए। लुकमन ने लिटरली हैट्रिक स्कोर किया। I think ये चौथा है पांचवा बंदा ही है जिसने किसी भी यूरोपियन फाइनल में यहाँ पर हैट्रिक स्कोर करी है, और लुकमन अनप्लेएबल था भाई। मतलब एटलांटा की अगर हम टीम की बात करें तो लुकमन की आप बात करो, चाहे आप स्कमाक्का की बात करो, चाहे आप कूप माइनर्स की बात करो, चाहे पीछे के अगर हम डिफेंडर्स की बात करें, स्काल्विनी की बात करें, उनका गोलकीपर की बात करें, एज सच उनको वैसे कोई ज़्यादा थ्रेट नहीं मिला, लेवरकुजन ने ज़्यादा क्रिएट नहीं करा, क्योंकि जब आप लेवरकुजन की बात करते हो तो आपको यहाँ पर एक शॉर्ट पासिंग, उसमें लॉन्ग बॉल मिक्स होगी, उसमें यहाँ पर वन टू टचेस पासिंग होंगे, यहाँ पर Frimpong, overload ball side, position heavy, यहाँ पर अटैकिंग इनपुट ज़्यादा देखने को मिलेगा। लेकिन ये सब की कोशिश की गई थी इस गेम में, हुआ नहीं। अब देखो इसके पीछे यहाँ पर एटलांटा ने बहुत सिंपल सिंपल चीजें जो कि वो पूरे सीजन से करते हुए आ रहे हैं, उसी चीज को परफेक्टली एग्जीक्यूट करने की कोशिश करी और उसमें वो सक्सेसफुल हो गए। जैसे अगर मैन टू मैन प्रेसिंग की बात करें, एटलांटा ने एट नो पॉइंट अपनी high intensity man to man pressing को छोड़ा नहीं है। एक्सपेक्टेशन काफी लोग ये मान के चल रहे थे कि एटलांटा यहाँ पर काउंटर खेलेगी या फिर एटलांटा थोड़ा सा डैमेज लिमिटेशन या फिर कंजर्वेटिव फुटबॉल खेलने की तरफ जाएगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। एटलांटा ने यहाँ पर, और काफी लोग यहाँ पर मैं बता दूं, इस समय सोशल मीडिया पे एटलांटा ने जिस तरीके से खेला है उससे काफी लोग यर्गन क्लॉप की बात कर रहे हैं, यहाँ पर रॉबर्टो डिजर्बी की बात कर रहे हैं कि जितने भी पासिंग, पोजीशन, प्रेस, बेटिंग होते हैं ना कि आप प्रेस करो और हम उसको बाईपास करेंगे, इन सबको यहाँ पर एटलांटा की इस गास्पेरिनी की टीम ने तोड़ा है। और अच्छा, ये तोड़ा है, मैं सही वर्ड यूज कर रहा हूं।
भाई मैन टू मैन प्रेसिंग की बात करें, इससे हो ये रहा था कि लेवरकूजन यहाँ पर काफी ज्यादा कंजेस्टेड फील कर रही थी, काफी ज्यादा सफोकेशन फेस कर रही थी और नर्वीनेस तो आ रही थी। ये चीज हमको एटलांटा से देखने को नहीं मिली। पता है सबसे खूबसूरत बात यह है कि एटलांटा जो खेल रही थी उसको वो मेंटेन कर पाए through out the match. Atlanta जिस तरीके से बुली कर रही थी, मतलब अगर फ्लोरियन विट्स की बात करें, आदली की बात करें, फ्रिम्पोंग की बात करें, तीनों अटैकर्स में से कोई सा भी प्लेयर यहां पर स्काल्विनी की बात करें या बाकी के लपाटों की बात करें, नहीं भिड़ पा रहे थे। और ये सबसे बड़ी दिक्कत की बात थी, इसलिए यहां पर बोनीफेस को लाना बहुत इंपॉर्टेंट था। लेकिन अल्टीमेटली कुछ भी काम कर ही नहीं रहा था लेवरकूजन के लिए। चाहे आप शॉर्ट पासिंग की बात करो तो वहां पर मिसप्लेस पासिंग हो रही थी और बहुत I think eight seventy six या एट्टी परसेंट के बीच में पासिंग एक्यूरेसी थी पूरी लेवरकूजन की टीम की। हम उस टीम की बात कर रहे हैं जो कि लगभग हर एक गेम में एवरेज 500 से 600 पासिस करते हैं और पोजीशन हैवी टीम है। सोचो उनमें अगर 75 परसेंट यहां पर पासिंग एक्यूरेसी है तो कितना नर्वीनेस रहा होगा। ये लाजमी भी है, ठीक है, आप मान के चलते हो कि मामूली बात है, लेकिन Atalanta at the same time ऐसे खेल रहे थे जैसे यहां पर उनको पता है, जैसे उनको पता है कि यहां पर सामने वाली टीम कितनी बेहतरीन खेलती हुई आ रही है, कितना बड़ा रिकॉर्ड है उनका, लेकिन आज के इस मैच में वो इस चीज़ का फर्क नहीं पड़ने देंगे। और ये चीज़ मैच से पहले मैं सोच भी रहा था कि अगर आज अटलांटा ने उनको रिस्पेक्ट इस तरीके से दे दी ना कि यहाँ पर लेवरकूजन तो कमबैक कर ही लेगी, तो वो कभी खेल नहीं पाएंगे और उस चीज़ को साइड हटा के वो यहाँ पर खेलेंगे। लुकमन ने जो गोल स्कोर करे, इजी गोल तो कोई सा भी नहीं है भाई, मतलब कोई सा भी गोल नहीं है। और एक्चुअली में लेवरकूजन के गोलकीपर ने भी दो तीन चीजें सेव करी। ग्रानिट जाका की अगर आप बात करोगे तो येस, हम लोग बहुत बड़े बड़े मिडफील्डर्स को देखते हैं, चाहे टोनी क्रूज की बात करें, चाहे हम यहाँ पर किमिच की बात करें, रॉड्री की बात करें, जॉन स्टोन्स की बात करें, लेकिन भाई अगर आप लेवरकूजन की इस टीम को देखोगे तो जाका का भी जो पासिंग स्ट्रक्चर है, जो उसका गेम खेलने का तरीका है, काफी खूबसूरत है, वो नहीं चला। फ्लोरियन विट्स की बात करें, बहुत ड्रॉप कर रहा था, लेकिन फ्लोरियन विट्स ने भी कहीं ना कहीं यहां पर एक फ्लॉप तो दिया है। आप कह सकते हो कि लेवरकूजन की टीम अनलकी थोड़ी सी हो सकती है कि उनके लिए काम नहीं कर रहा था, लेकिन जो सबसे अप्रोप्रिएट वर्ड है ना वो ये है कि उन्होंने एक्चुअली में आज परफॉर्मेंस बॉटल की है। और जितना लेवरकूजन पे फोकस जाना चाहिए ना, उससे कहीं ज्यादा फोकस जाना चाहिए एटलांटा की इस टीम पे। और ऐसे में यहां पर पूरे अगर पिछले सात आठ साल की बात करें तो यूरोपियन उस पैराडिम शिफ्ट पे यहां पर एटलांटा ने अपने आप को हमेशा प्रेजेंट रखा है। और प्रेजेंट नहीं, उन्होंने यहां पर एक तरीके से आप कह सकते हो कि उन्होंने अपनी छाप भी छोड़ी है। ऐसे में बस एक ट्रॉफी की कमी थी, वो यहां पर आ चुकी है। इसी के साथ यहां पर अगर फ्योरेंटीना भी कॉन्फ्रेंस लीग जीत जाती है तो पहली बार ऐसा होगा जो कि एक ही लीग से नौ टीम्स यूरोपियन कंपटीशन खेलने वाली, जिसमें से छह टीम सिर्फ चैंपियन लीग में ही खेलेंगी और रोमा यहां पर क्वालिफाई कर जाएगी दो हज़ार अठारह के बाद। स्वाद नहीं आ जाएंगे। मतलब मैं आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि अगर छह इन छह टीम्स की अगर हम बात करें ना, मतलब मेजोरिटी अगर आप जो चैंपियंस लीग खेलेगी उनका नेट स्पेंड बर्नली और बर्नमथ से भी कम है और वो चैंपियन लीग खेलेंगे और बर्नली रेलीगेशन में जा रही है। This is where football wins. इसी के साथ अगर बात करें यहाँ पर अब Manchester United से, तो भाई इटालियन रिपोर्टर डी मार्जियो ने यहाँ पर ये कंफर्म ही कर दिया है, नहीं ऐसा कुछ उन्होंने रूमर नहीं बताया, उन्होंने इस चीज़ को अनाउंस किया है कि भाई एरिक Ten Hag आपको अब यहाँ से जाते हुए दिखेंगे Manchester United से, और यूनाइटेड ने यहाँ पर दो तीन मैनेजर की लिस्ट निकाली है। ला, याद रखना लास्ट फुटबॉल डेली के एपिसोड में मैंने डिजर्बी के रिगार्डिंग ये बताया था कि उसका रिलीज क्लॉज पे किया गया है, ऐसा रिपोर्ट किया जा रहा है, लेकिन जिस क्लब ने पे किया है उसका नाम सामने निकल के नहीं आ रहा, क्योंकि काफी जर्नलिस्ट यहाँ पर बता रहे हैं कि भाई एक बड़ा मैच आने वाला है, इसलिए क्लब अपना नाम सामने नहीं लेके आना चाहता। और इस समय अगर आप प्रीमियर लीग में बात करोगे तो Manchester United का एक बहुत बड़ा गेम है एफए कप फाइनल। इसके साथ फैब्रिजियो रोमानो ने भी ये चीज कंफर्म किया कि भाई एफए कप फाइनल एक क्रिटिकल पॉइंट है, कह सकते हो कि एफए कप या फैब्रिजियो रोमानो के रिगार्डिंग देखो एक चीज तो कहनी पड़ेगी, उसको ज्यादा पता नहीं रहता ना तो वो सेफ खेलता है, वो यहाँ पर रिवील नहीं करता, जो कि देखो बात भी सही है, तो आपको जब पता ही नहीं है तो आपको रिवील करने की जरूरत नहीं। लेकिन डी मार्जियो ने तो इस चीज को कंफर्म किया है कि भाई यहाँ पर Erik ten Hag Manchester United का मैनेजर अगले सीजन नहीं बनने वाला। ऐसे में यहाँ पर मकेना की बात करें या फिर अगर हम बात करें पोचेटिनो की या फिर बात करें डिजर्बी की, इसी के साथ अगर अगले बार अगर मैनेजर की बात करें तो भाई Barcelona से आती है। अब देखो जहां अगले हफ्ते कहीं ना कहीं यहाँ पर जावी लेपोर्ता और इन सारे बड़े थाली के एक ही थाली के चट्टे बट्टों में जब टीम मीटिंग होगी तो उसमें ये चीज़ कंफर्म किया जाएगा कि भाई जावी को एज अ मैनेजर रखना है या नहीं रखना। जावी ने यहाँ पर खुद बोला है कि वो चाहता है Barcelona का मैनेजर बनना, लेकिन इस पॉइंट ऑफ टाइम पे मैं आपको बता देता हूं कि एज सच लेपोर्ता या फिर Barcelona का पूरा मैनेजमेंट उसको सैक करने के पीछे तुला हुआ है। देखो यहां पर आप कह सकते हो कि डेको की और एक और हाई एंड I think मैं नाम भूल गया, एक और पर्सन है, उन्होंने यहाँ पर हाल ही में लंदन में हंसी फ्लिक के साथ मीटिंग करी है। इसको पहले यहाँ पर आर ए सी स्पोर्ट की बात करें या फिर स्पेनिश मीडिया की बात करें, काफी लोगों ने कहा कि देखो हवा में तुक्का मारा जा रहा है, लेकिन वक्त आगे बढ़ता रहा, घंटे पास होते रहे, उसके बाद यहाँ पर ऑफिशियल कंफर्मेशन तो कैसे आएगी, लेकिन कहीं ना कहीं आप कह सकते हो कि रिवील हो गया। काफी वेबसाइट्स ने, काफी न्यूज मीडिया ने इस चीज को एक बार कंफर्मेशन भी कर दिया कि हाँ भाई मीटिंग तो हुई है। यहां पर इस चीज से आप ये भी एक तुक्का लगा सकते हो कि हंसी फ्लिक ने चेल्सी का प्रोजेक्ट भी रिजेक्ट कर दिया, उसमें वहां पर यह बताया गया कि वो किसी और प्रोजेक्ट में फोकस्ड है, यानी कि उसको जॉब तो चाहिए पर चेल्सी की नहीं चाहिए। साथ ही यहां पर हंसी फ्लिक इस पॉइंट ऑफ टाइम पे Barcelona के लिए खुद पुश कर रहा है, जो कि भाई बहुत बड़ी चीज है। मतलब हंसी फ्लिक के पास तीन चार क्लब्स तो हैं, देखो चेल्सी भी आ गया था, Manchester United भी आप कह सकते हो कि ठीक है होगा ही कहीं ना कहीं, आप कह सकते हो यहाँ पर बायर्न म्यूनिख भी था और यहाँ पर Barcelona थी। ऐसे में यहाँ पर हंसी फ्लिक अगर बायर्न का मैनेजर बनना चाहता तो बन जाता, जब कुछ थोड़ा कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता, चेल्सी के साथ भी था, लेकिन यहाँ पर वो Barcelona के लिए काफी ज्यादा उतावला भी है और एक, यहाँ पर एक्साइटेड भी है। वो चीज कैसे पास होती है ये देखना पड़ेगा। लेकिन कहीं ना कहीं मेरे को लगता है कि अगर जावी को सैक करने वाले हैं तो ये दिखाता है कि कितने निहायते चूतिए हैं Barcelona का जो हायर टॉप मैनेजमेंट है, because.
देखो हर मैनेजर एक रिस्पेक्ट तो डिजर्व करता ही है, ठीक है, इवन if यहाँ पर सब चीज़ बिल्कुल साउथ जा रही हो, और ये तो फिर भी जावी है यार, ठीक है। आपने पहले गिड़गिड़ाया सबके सामने, सबके सामने आप गिड़गिड़ाते रहे एज अ प्रेसिडेंट कि भाई हम तो चाहते हैं जावी रुके। अब जब वो रुक गया है भाई ठीक है, जावी के भी अपने फ्लॉज हैं, अपने वो हैं, उसका अपना तरीका है, वो इलेक्शन नहीं लड़ेगा तो उसको नहीं लेना देना वोट से, उसको अपनी टीम से लेना देना है, ठीक है। आप क्या घपलाबाजी कर रहे हो यहाँ पर, आप कितना यहाँ पर ब्रेन वॉश कर रहे हो Barcelona फैंस को ये बता के कि भाई सब बढ़िया है, सब सब सेट है, सब कोई दिक्कत की बात नहीं, जबकि पता है कि चड्डी फटी पड़ी है। जावी को उससे फर्क पड़ता है क्योंकि जावी तो बचा रहा है। ऐसे में यहाँ पर एक बार फिर से सैक किया जाएगा और, और इसमें तो अभी रुको, अभी यहाँ पर यह बात है कि जावी अगर सैक होता है तो उसको पंद्रह मिलियन मिलेंगे, जिसमें से सात मिलियन जावी के होंगे और बाकी के आठ मिलियन उसके स्टाफ के होंगे। अब आठ मिलियन जो स्टाफ के हैं वो तो देने पड़ेंगे, लेकिन Barcelona ये चाहती है कि मैन ऑफ द क्लब के टाइटल के अंडर यहाँ पर जावी इस पॉइंट ऑफ टाइम पे अगर सैक होता है या फिर म्यूचुअल कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेशन होता है तो वो अपना यहाँ पर सात मिलियन छोड़ दे, पैसा बचाया जा रहा है। सोच रहे हो कि स्केप गोटिंग किस अव्वल दर्जे पे हो रही है। खैर इसी के साथ अगर बात करें यहां पर बायर्न म्यूनिख की, Germans are unpredictable. Vincent Kompany यहां पर बर्नली के साथ रेलीगेट हो गए। दो हफ्ते बाद यहां पर वो बायर्न म्यूनिख की जॉब लेने वाले हैं। ये दो एंड से है। सबसे पहले तो विंसेंट कंपनी यहां से यहां जा रहा है और बायर्न म्यूनिख क्या कर रही है भाई, मतलब बायर्न म्यूनिख ने विंसेंट कंपनी को साइन किया है। इसको मैं एक पैनिक स्टेप बोलूं, इसको मैं हड़बड़ाहट का एक स्टेप बोलूं, या फिर मैं इसको एक बहुत ही सक्सेसफुली प्लान्ड डिसीजन बोलूं। क्योंकि यार देखो, कोई सा भी मैनेजर इस पॉइंट ऑफ टाइम पे होता, आप ये तो मान के चलो कि बायर्न म्यूनिख ने प्लान तो नहीं किया था। पांच मैनेजर से या छह मैनेजर से रिजेक्शन के बाद अगर कोई सातवां मैनेजर आ रहा है तो वो प्लान ये तो नहीं हो सकता, उसके ऊपर होमवर्क भी नहीं किया होगा, ज्यादा तो नहीं किया होगा, छह सात महीने का होमवर्क तो नहीं किया होगा। ऐसे में यहाँ पर विंसेंट कंपनी को लाया तो जा रहा है हाई पोजीशन फुटबॉल, उसके ब्रांड ऑफ स्टाइल के साथ, उसके अटैकिंग इनपुट के साथ, उसकी पर्सनालिटी के साथ, वो ईगो को संभाल लेगा। इस बेट पर xabi Alonso 2.0 हो जाएगा, जावी थोड़ा थोड़ा हो जाएगा, जिनेदिन जिडान 2.0 हो जाएगा। एक बेट लेना है, एक यंग मैनेजर को लेके आना है और एक नए मॉडर्न स्टाइल ऑफ फुटबॉल को लेके आना है। लेकिन क्या बर्नली के साथ धोखा हुआ है क्या? अब देखो यहां पर जहां विंसेंट कंपनी के साइड काफी सारे लोग कह रहे हैं कि हाँ भाई, मतलब बायर्न म्यूनिख जैसा क्लब आ रहा है, आप कैसे उसको रिजेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो विंसेंट कंपनी थोड़ा सा आप कह सकते हो कि हाँ भाई एक once in a life time opportunity आई है, वो उसको नहीं। लेकिन काफी दूसरी साइड के लोग ये भी कह रहे हैं कि भाई जब बर्नली ने तेरे पे 120 मिलियन सिर्फ तेरे कहने पे तेरे स्टाइल ऑफ प्लेयर्स पे खर्च किया है और अब वो यहाँ पर रेलीगेट हो गए हैं, 120 मिलियन का स्टॉक पड़ा हुआ है, इसको कौन यूज करेगा, कौन सा मैनेजर आएगा? ऐसे में do let me know कि आपके हिसाब से क्या बर्नली के साथ यहाँ पर हुआ है कुछ हैंकी पैंकी, और क्या यहाँ पर विंसेंट कंपनी सही में बायर्न जैसी मैनेजर, बायर्न जैसी मैनेजरियल पोजीशन के कैलिबर को फिट भी करता है? Because again it's not just about a brand of style भाई, वहां पे ईगो भी आती है, वहां पे कम्युनिकेशन भी आता है। टूकल जैसा मैनेजर भी वहां दब गया और पिस गया। ऐसे में यहाँ पर विंसेंट कंपनी संभाल लेगा। और एक मिनट, ये ब्रांड ऑफ फुटबॉल और ये नया मॉडर्न स्टाइल प्रोसेस चाहिए हमको, कितना टाइम मिलेगा? bayer leverkusen के बारे में सब बोलते रहते हैं, लेकिन bayer leverkusen के ऊपर इतना यूरोपियन प्रेशर नहीं होता है, हर सीजन नहीं होता है। बायर्न के पास होता है। एक सीजन में टुकल ने कुछ इतना खराब किया भी नहीं था और वो पिस गया, बेइज्जती भी हुई उसकी। विंसेंट कंपनी को कितना टाइम देंगे?